Very good morning to all of you. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का studyiq के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है Chandan Sharma और आज है 8 अप्रैल, जहां पर हम इंडियन एक्सप्रेस में आए सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को आपके साथ डिस्कस करेंगे। जान लीजिए कि ये इंडियन एक्सप्रेस की जो एडिशन हम कवर कर रहे हैं वो न्यू दिल्ली एडिशन है। अब आप में से बहुत से बच्चे न्यू दिल्ली के साथ साथ कुछ दूसरी जगहों पर भी अपनी प्रिपरेशन करते हैं, तो अक्सर ऐसा कई बार होता है कि न्यू दिल्ली में आए कुछ आर्टिकल्स आपके एडिशन में हो सकता है एक दो दिन के बाद आए, तो घबराना नहीं है, इंपॉर्टेंट चीजें आपकी कवर होंगी ही होंगी। और एक बात हमेशा याद रखना that whenever you are preparing for state civil services और UPSC IAS एग्जाम और फॉर दैट मैटर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की जब आप तैयारी करते हैं तो सिर्फ न्यूज़पेपर तक सीमित नहीं रहना होता, न्यूज़पेपर्स के बियॉन्ड भी जाना पड़ता है। और इस चीज़ को हम लोग कहते हैं थर्ड आई एंगल, कि मान लो एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें न्यूज़ में आ रही हैं, तो एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट की चीज़ें जो न्यूज़ में आ रही हैं उसके साथ साथ उसके स्टैटिक कंपोनेंट को भी पढ़ना पड़ता है, जो आपकी लक्ष्मीकांत जैसी बुक्स में आपको मिल जाता है, या फिर अगर studyiq की बुक को आप फॉलो कर रहे हैं तो वहां पर भी आपको मिल जाएगा। तो इसी ऑब्जेक्टिव के साथ कि आपके current affairs की हम होलिस्टिक प्रिपरेशन करवाएं, keeping Indian Express as a reference point, ये सीरीज आपके लिए लेके आए हैं हम। तो शुरू करते हैं स्ट्रेट अवे फर्स्ट आर्टिकल और फर्स्ट मुद्दे के साथ, राइट। लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दूं, बहुत सारे बच्चे हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं and obviously I am very sure कि आपको ये सेशन काफी पसंद आने वाले हैं। आपको पीडीएफ भी चाहिए होगा इन क्लासेस का, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं by joining CSLIVE group. Apologies, CSLIVE group को ज्वाइन करना मत भूलना। एंड टेलीग्राम पर ओके uh, थोड़ा सा ये हिल गया है, राइट, इसको मैं ठीक कर दूंगा, don't worry. CSLIVE group को आपने ज्वाइन करना है और टेलीग्राम पर हेलो डॉट Chandan Sharma, यहाँ पर भी मेरे साथ आप कनेक्टेड रह सकते हैं। एंड इन केस आपको कोई क्वेरी है रिगार्डिंग यूपीएससी प्रिपरेशन, तो उसके लिए आप टेलीग्राम के ऊपर मुझे मैसेज भेज सकते हैं। मेरा पर्सनल हैंडल है at the rate H E double L double O C H A N D A N, ठीक है, कोई स्पेस नहीं है। This is my Telegram handle, right. तो straight away let's go to the first article. और फर्स्ट आर्टिकल किस चीज के साथ डील कर रहा है? This is related to defence in news. बहुत सारे एस्पिरेंट्स, राइट, हमारे कमेंट सेक्शन में कई बार अक्सर पूछते हैं कि सर क्या ये सीरीज एनडीए एस्पिरेंट्स के लिए रेलिवेंट है, सीएपीएफ के लिए रेलिवेंट है, लॉ स्टूडेंट्स के लिए रेलिवेंट है? दोस्तों सबके लिए रेलिवेंट है। जहां जहां पर जिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में current affairs एक इंपॉर्टेंट और क्रूशियल कंपोनेंट बनाता है, उन सबके लिए ये सीरीज रेलिवेंट है। डिफेंस एक्सरसाइजेस पर खुद मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, क्या यूपीएससी क्वेश्चन नहीं पूछती? क्या स्टेट सिविल सर्विसेज क्वेश्चन नहीं पूछती? क्या सीएपीएफ में इसके ऊपर सवाल नहीं आता? सब में आता है यार, तो इसको कर लेते हैं कवर। अब देखो अखबार में ना बड़ा लिमिटेड सी इंफॉर्मेशन शेयर की गई है। अखबार में एक डिफेंस एक्सरसाइज है, it is called as Gagan Shakti 24, ठीक है। उसके बारे में जो अखबार में आया वो आया है ये एक बहुत सुंदर जहाज की खूबसूरत सी इमेज और उसके नीचे एक कैप्शन, दैट्स इट, खत्म, डन, हो गया, राइट। पर एग्जाम के लिए यार हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा, तो वही बात है, हमारा फोकस एग्जाम को क्लियर करना है, ठीक है। सिर्फ खाना पूर्ति करने के लिए अखबार नहीं हम पढ़ेंगे, राइट। खाना अखबार देखो बड़े काम आते हैं, पढ़ने के बाद आप उसको you know notes बना लेते हो या कुछ भी कर लेते हो, ठीक है। तो अखबार को ढंग से पढ़ना चाहिए यार, ठीक है। यहाँ पर अब आते हैं, इंडियन एयरफोर्स की ये एक्सरसाइज थी, राइट, गगन शक्ति 2024, इसको शॉर्ट में गगन शक्ति 24 भी कह देते हैं। 10 दिन की ये एक्सरसाइज है जो कि शुरू कब हुई थी, 1 अप्रैल, ठीक है। तो इसकी जो कंडक्शन हुई थी या मतलब जितने दिन ये एक्सरसाइज चल रही थी, it was from April first, right, से लेकर अप्रैल 10। तो अभी 8 अप्रैल है, तो अभी 2 दिन और पड़े हैं इस एक्सरसाइज के ऊपर, ठीक है। तो 2 दिन बाद एक बार फिर से हम इसका कुछ रेफरेंस ले लेंगे, एक बार रिकॉल कर लेंगे, राइट। कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट अगर इन 2 दिनों में होती है तो डेफिनेटली हम उसे भी कवर कर लेंगे, वो न्यूज़पेपर में भी आएगी ही आएगी, राइट। इसमें अब जो ऑब्जेक्टिव है इस एक्सरसाइज का, ये हमें पता होना बहुत जरूरी है, क्योंकि काफी सारी इंडियन एयरफोर्स की एक्सरसाइजेस कंडक्ट होती हैं and it's better for us अगर हमें ये मालूम हो कि किस पर्पस से इन्हें कंडक्ट किया गया, ठीक है। डिफरेंशिएट हमें करना आना चाहिए। यहां पर हमारा ऑब्जेक्टिव क्या था कि हम हमारी एयरफोर्स की कैपेबिलिटी और प्रिपेयर्डनेस को टेस्ट करना चाहते हैं और उसे एनहांस करना चाहते हैं। किस लिए? जस्ट इन केस हमें टू फ्रंट वॉर का सामना करना पड़ता है, God forbid, right, God forbid, लेकिन अगर कभी टू फ्रंट वॉर होती है, टू फ्रंट वॉर 1970s में एंड 60s में तो उसकी एक पॉसिबिलिटी बनती थी because of the presence of Pakistan on our west and East Pakistan on our east, ठीक है। तो तब तो टू फ्रंट वॉर की पॉसिबिलिटी बनती थी, लेकिन आज की डेट में पाकिस्तान और चाइना के बीच का जो नेक्सस है, चाइना की एग्रेशन और पाकिस्तान की बेवकूफी, राइट, इसकी वजह से there could be a possibility on for a two front war. और बेटर है कि उस टाइम पर अनप्रिपेयर्ड ना हो हम, तो बेटर है कि पहले तैयारियां उसकी रखो। होगा तो नहीं, चांसेस उसके कम है, बट अगर हो गया तो इट्स ऑलवेज इंपॉर्टेंट कि हम तैयार रहें, right. This is the objective, ये इंपॉर्टेंट है, इसको भूलना नहीं है, राइट। अब कई बार सवाल आ जाता है कि ये जो एक्सरसाइज है, it's annual exercise, it's biennial exercise, 10 साल में एक बार होती है, फलाना ढमकाना, राइट। लेकिन आपको याद रखना है कि एज सच इसका कुछ फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी नहीं है, राइट। व्हेनेवर एयरफोर्स को लगता है कि प्रिपरेशन की जरूरत है, एक मॉक ड्रिल करने की जरूरत है, because we have upgraded certain instruments used by our air force और we have inducted new aircrafts, तो वहां पर ये एक्सरसाइज कंडक्ट कर ली जाती है। जो लास्ट एक्सरसाइज हुई थी वो 2018 में हुई थी, ठीक है। और सबसे जो एक क्रूशियल और इंपॉर्टेंट फैक्ट रिलेटेड है इस एक्सरसाइज के साथ, यानी कि इसका जो एक यूएसपी आप कह लीजिए, वो है मिग 29 बाइसन्स, ठीक है। गगन शक्ति 2024 जो है ये आखिरी मेजर एक्सरसाइज होने वाली है जिसमें मिग 21 बाइसन जो है वो पार्टिसिपेट करने वाले हैं। इनकी रिटायरमेंट हो रही है और 2025 तक सरकार का ऑब्जेक्टिव है कि इन एयरक्राफ्ट्स को हम पूरी तरह से रिटायर कर देंगे, ठीक है। MiG twenty nine, MiG twenty one Bisons and MiG twenty nine Fulcrums, ये हमारी इंडियन एयरफोर्स में इंडक्ट किए गए थे। सोवियत रशिया के ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी डील के थ्रू हमें ये मिले थे, लेकिन अब ये पुराने हो चुके हैं। State of the art and new generation aircrafts की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं, तो उसमें रफेल जैसे हमने इंडक्ट किया है, तेजस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हमारे पास आ रहा है, जो रिसेंटली जैसलमेर में उसका क्रैश भी हुआ था, वो पायलट की इजेक्शन शीट का मैंने आपको काफ़ी अच्छे से समझाया भी था that how rockets work for you know ejecting the seat of a pilot, ठीक है। Anyways coming back here, right, ये इसका एक यूएसपी है, इसको भी आपने याद रखना है। अब इस मुद्दे को, ठीक है, ये सिर्फ इतना मुद्दा कवर हुआ है, राइट। अब मैं आपको एक बार ना दिखाना चाहता हूँ, बहुत से बच्चों को लगता है कि सर आप तो दो चार चीजें करा देते हो, राइट, न्यूज़पेपर में तो बहुत कुछ आता है। यार दो चार चीजें नहीं, चीजें काफी सारी होती हैं, अभी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे, ठीक है। अब न्यूज़पेपर में तो इतना ही आया है, इसको कोई जना पढ़ के ना बड़ा प्राउड महसूस कर रहा होगा कि ओह आज तो मजा आ गया, आज मैंने ये आर्टिकल पढ़ लिया भाई, ठीक है, पिक्चर देख ली और ये नीचे आर्टिकल पढ़ लिया, बड़ा मजा आया, अब तो मेरे प्री क्लियर है। प्री में ऐसा सवाल आएगा, करो इसको सॉल्व, प्रीलिम्स में इस तरह का सवाल आएगा। Let us सी कि केवल अखबार पढ़ने से कितने लोग इसको सॉल्व कर पाते हैं, ठीक है। Let us सी कितने शक्तिमान मौजूद हैं हमारे यहाँ, राइट। चलो तीन स्टेटमेंट्स हैं, ये कह रहा है कि इसको बहुत बार न्यूज में सुना है, मिग 21 बाइसन को, राइट, और करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करनी है हमें। पहली स्टेटमेंट कह रही है, good morning Manu, answer solve करो straight away. Indian Air Force plans to retire all squadrons of MiG 29 by 2030, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट कह रही है कि MiG 21 entered into service in Soviet Union in 1959। India plans to discontinue MiG 21 owing to technical difficulties resulting out of a lack of technological transfer for creating these jets between India and Russia. First statement false है, काहे false है? क्योंकि 2030 नहीं, ये हमने 2025 तक इन सबको रिटायर कर देना है। थर्ड स्टेटमेंट, इसको भी देखते हैं, लैक ऑफ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं है, इसमें बेसिकली टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हो गया था, ठीक है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर जो था इट वाज डन, इसमें कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है जी। तो यहां पर क्या ये भी फॉल्स है, ठीक है। मिग 21 को ना हम रिटायर कर रहे हैं, उसका रीजन ये है कि हमारे पास अब न्यू जनरेशन एयरक्राफ्ट्स आ रहे हैं और वो मिग की जगह अब हम रफाल यूज कर रहे हैं, ठीक है, रफाल वगैरह ये सारे एयरक्राफ्ट्स आ रहे हैं। टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हुआ था और भारत को प्रॉपर लाइसेंस भी मिला था इन्हें प्रोड्यूस करने का, ठीक है। तभी हमने सोवियत रशिया ने इसको अराउंड 85 में डिसकंटिन्यू कर दिया था मिग 21 उसको प्रोड्यूस करना, लेकिन भारत तब भी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की वजह से हमें आ गया, तो हमने यूज़ भी किया और अपग्रेड भी करते रहे, ठीक है। ये न्यूज़पेपर में नहीं आया हुआ, ये मैं आपको एडिशनली बता रहा हूँ, ऐसा सवाल आ सकता है, ठीक है। तो ये फॉल्स हो गया, ये करेक्ट है। 1959 में सोवियत यूनियन ने अपनी इंडियन सोवियत एरा की जो एयरफोर्स है उसमें इंडक्ट कर लिया था, भारत को ये 1963 में मिला था, ठीक है। और जो पहला कंट्री, कोई मुझे बता सकता है the first country outside Soviet Russia जिसको मिग 29, मिग 21 बाइसन्स मिले थे, बताओ।
बताइए बताइए। फर्स्ट कंट्री जिन्हें मिग 21 बाइसन्स मिले थे, right, outside Soviet Russia, that country was East Germany, East Germany, ठीक है, इसको भी आप नोट कर लीजिए, राइट। आगे चलते हैं, ठीक है, आंसर इसका ए है, फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट जो है that is incorrect, right, and second statement जो है वो क्या है हमारी एब्सोल्युटली करेक्ट स्टेटमेंट, राइट। ये चीज समझ आ गई? नहीं, यूक्रेन नहीं Rohit, it's not Ukraine, it's East Germany. East Germany था वो पहला कंट्री जिसको क्या मिला था फर्स्ट, uh, मतलब आउटसाइड जो आउटसाइड था ना जो सोवियत रशिया के, उसको ये पहला मिला था कि इंडिया को 1963 में। देखो ये मिग 21 है, ठीक है, मिग 21 बाइसन्स। अब इसको थोड़ा सा डिटेल में कर लेते हैं, ठीक है। अब यूएसपी क्यों हम कर रहे हैं, पहली बात तो ये कर इसलिए रहे हैं क्योंकि जो रिसेंटली एक इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज हुई है, उस इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज में what is happening is that इनकी आखिरी मेजर एक्सरसाइज होने वाली है, तो थोड़ा सा इन्हें पढ़ लेते हैं। इसमें ऐसा था कि दो साल पहले, दो साल पहले भी ये न्यूज में था, राइट, आई रिमेंबर इसको अपनी तैयारी के दौरान भी प्रिपेयर किया हुआ था। तब हुआ क्या था कि बाड़मेर नाम की एक जगह है राजस्थान में, वहां पर ट्रेनर वर्जन इस फाइटर एयरक्राफ्ट का चलाया जा रहा था, जहां पर ये क्रैश हो गया एंड उसमें दो पायलट्स वो शहीद भी हो गए, राइट। तभी इंडियन एयरफोर्स एक तो मानती है कि ये थोड़ा आउटडेटेड टेक्नोलॉजी होगी, इसको अपग्रेड करने की जरूरत है, ठीक है, पायलट्स की सेफ्टी के लिए भी सही नहीं है और थोड़ी सी रिलायबिलिटी इश्यूज भी आ रहे हैं, plus we have new technology. तो 2025 तक सब के सब मिग्स को रिटायर कर दिया जाएगा। अब इसमें क्या है कि दो तरह के मिग चलते हैं, एक मिग 21 बाइसन और मिग 29 फलक्रम, ठीक है। अब उसके बारे में आपको पहले बताऊं, पहले बहुत से लोगों के मन में ना एक जिज्ञासा आ सकती है कि सर ये मिग क्या होता है। मिग ना बेसिकली एक कंपनी का नाम है, राइट, जो इन एयरक्राफ्ट्स को डिजाइन डेवलपमेंट और इनकी बेसिकली प्रोडक्शन के साथ इन्वॉल्व थी ड्यूरिंग सोवियत एरा, ठीक है। This company is called as Mikoyan Gurevich, ठीक है। मिग की जो शॉर्ट फॉर्म है, राइट, इट इसका जो एब्रीवेशन है ये मिकोयान ग्यूरेविक को शॉर्ट कर दें तो ये मिग बन जाता है। It's a supersonic jet fighter. Tell me in the comment section the meaning of supersonic, ठीक है। आप सभी जानते हैं कि स्पीड ऑफ साउंड के कॉन्टेक्स्ट में there is ultrasonic, supersonic and subsonic. तो क्या मतलब होता है इसको कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर आपको नहीं मालूम, राइट, तो इसको एक बार सर्च करेंगे आप, ठीक है। तो सारा कुछ यार हम थोड़ी ना करेंगे, थोड़ा सा होमवर्क तो देना बनता है, राइट। इसके बाद देखो इसमें ये चीज मैं आपको बता चुका हूं कि 1963 में हमें मिला था, हमें फुल टेक्नोलॉजी ट्रांसफर दिया था सोवियत रशिया ने, राइट, और हमने लाइसेंस टू बिल्ड इट इसको भी एक्वायर किया था, तभी हमारे कंट्री में इसकी प्रोडक्शन भी चल रही थी। इसीलिए सोवियत रशिया ने जब इनको यूज करना, प्रोड्यूस करना बंद भी कर दिया था, हम तब भी इसको बनाते जा रहे थे और कुछ अपग्रेड्स अपने लेवल पर भी कर रहे थे, ठीक है। एक और एयरक्राफ्ट है मिग 29 फलक्रम, ये मैंने उड़ा रखा है, ठीक है, मिग 29 मैंने उड़ा रखा है। एक्चुअली एक गेम थी मिग 29 फलक्रम, राइट, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको, वंडरफुल गेम, राइट, पूरी फील आती थी इसमें, क्वाइट नाइस गेम, राइट। तो मिग विमान ही हम बेसिकली फेज आउट कर रहे हैं धीरे धीरे हमारी एयरफोर्स से, ठीक है। अब थर्ड आई एंगल थोड़ा और करते हैं। अभी हमने गगन शक्ति 24 एक्सरसाइज को कवर किया, अब दो और इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज रिसेंटली ही हुई हैं, इनको भी देख लेते हैं और इनके मेन ऑब्जेक्टिव को समझ लेते हैं। एक्सरसाइज वायु शक्ति 2024, ठीक है, this was conducted in February 2024 और कहां पे कंडक्ट हुई? Pokhran air to ground range, ठीक है, Pokhran air to ground range में ये रिसेंटली कंडक्ट हुई थी नियर जैसलमेर, राइट। इसका ऑब्जेक्टिव अनलाइक गगन शक्ति जहां पर हमारा ऑब्जेक्टिव था कि टू फ्रंट वॉर को लेके हमने हमारी प्रिपेयर्डनेस को देखना है, एक्सरसाइज वायु शक्ति जो एयरफोर्स इसमें चल रही है, एयरफोर्स कंडक्ट कर रही थी, इसमें हमने हमारी प्रिसिशन देखनी थी of long range weapon delivery system और अलग-अलग एयर बेसिस से क्या हम ऑपरेशंस को कंडक्ट कर सकते हैं या नहीं, इसे देखा जाना था। और इसमें क्या था, एक और चीज वेरी इंपॉर्टेंट चीज कि यहां पर सिर्फ एयरफोर्स इन्वॉल्व नहीं थी, यहां पर इंडियन आर्मी भी इन्वॉल्व थी टू सम एक्सटेंट, जहां पर आर्मी और एयरफोर्स की कोऑर्डिनेशन भी देखी जा रही थी, उसकी भी मॉक ड्रिल हो रही थी, ठीक है। I hope you are getting it. इसमें किस तरह से इसका ऑब्जेक्टिव और एम जो है it is different from the objective and aim of Gagan Shakti exercise, वो आपको समझ लग गया है। भारत शक्ति एक्सरसाइज ये एक और एक्सरसाइज है। अब देखो इनके नाम बहुत सेम है, गगन शक्ति, वायु शक्ति, भारत शक्ति। भारत शक्ति तो किसी स्कीम का भी नाम लगता है, ठीक है, और भारत शक्ति को नाम सुन के आपको कई बार हो सकता है कि यूपीएससी का एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करे, लाइक कि जैसे देखकर ये पता नहीं लगा पाओगे कि ये एयरफोर्स का ही कोई एक्सरसाइज या मिशन है या हो सकता है ये स्पेस रिलेटेड कोई इसरो का कोई काम हो, ठीक है, तो इसको भी समझना जरूरी है। भारत शक्ति एक्सरसाइज ये अब इन दोनों से कैसे डिफरेंस है, क्योंकि this unlike the first two exercise it is a tri service exercise. इसमें तीनों सर्विसेज जो हैं वो इन्वॉल्व रहती हैं, that is air force, army and navy, ठीक है। फायर एंड मैनूवर एक्सरसाइज इसको कहा जाता है। फायर एंड मैनूवर का मतलब इसमें फायरिंग एंड मैनूवरिंग, ठीक है, कि बेसिकली थ्रेट परसेप्शन को समझते हुए, राइट, किस तरह से आप अपनी स्ट्रैटेजी बताएं बनाएंगे to fire, that is to attack, right, and manoeuvring that is to surround the enemy and eliminate it, right. ये भारत शक्ति एक्सरसाइज इस तरह से कंडक्ट हो रही है। ये भी पोखरान में कंडक्ट हुई थी और हमारी इंडिजिनस डिफेंस कैपेबिलिटीज को शोकेस किया था हमने, ठीक है। इस शोकेस के पीछे जो रीजन होता है ना वो क्या होता है, एक हमारी डिटरेंस इंप्रूव होती है कि हमारे शत्रु मुल्क जो हैं उनको पता रहे कि हमसे अगर टकराओगे तो मिट्टी में मिल जाओगे, ठीक है। दूसरी चीज हमारी डिफेंस इंडस्ट्री भी है जहां पर बहुत सारे कंट्रीज हमारे इक्विपमेंट्स को परचेज करने में इंटरेस्टेड है। तो जब हम ऐसी आतिशबाजियां करते हैं तो that is a showcasing of our technology and capabilities, तो उसमें बहुत सारे कंट्रीज इंटरेस्टेड हो जाते हैं। आपको पता है इंडोनेशिया एंड फिलीपींस ये कुछ साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं which have shown interest in purchasing defence equipments from India and that adds to India's GDP along with India's soft power. Soft power का मतलब हमारा स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बढ़ जाता है कि जब किसी कंट्री को, ठीक है, जब किसी कंट्री को हम डिफेंस इक्विपमेंट सप्लाई कर रहे हैं, ऑब्वियसली फ्रेंडली कंट्री को करेंगे, राइट, तो उस कंट्री की गुडविल पैदा होती है और ये गुडविल जो है अलग-अलग इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पर भी रिफ्लेक्ट होती है, चाहे यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की बात करें या फिर कोई और ग्रुपिंग की, आसियान एटसेट्रा, इन सारी ग्रुपिंग्स की बात करें, ठीक है, तो इंडिया की credibility as a world leader, as a leader in Indian Ocean region, ये सारी चीजें बेसिकली इसको एड ऑन करती हैं। ये बात जो मैंने बोली है इसको याद रखना, इसकी सिग्निफिकेंस अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, ठीक है। दिस वाज अ न्यूज और इसमें भारत शक्ति एक्सरसाइज में हमने एक सिस्टम को ट्रायल किया था, ठीक है, सिस्टम को बेसिकली टेस्ट किया था, आकाश वेपन सिस्टम, AWS इसको कहा जाता है। अब यहां पर आकाश वेपन सिस्टम से थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मैं आपको पास ऑन कर रहा हूं। ये बेसिकली है क्या, this is a short range, ठीक है, keyword is short range, surface to air missile. Akash नाम सुन के ना बहुत से लोगों को लगता है कि एयर टू एयर मिसाइल हो सकता है ये हो, नहीं, सरफेस टू एयर मिसाइल है, ठीक है। Basically it's an air defence system, surface to air missile है जहां पर ये वल्नरेबल एरियाज को प्रोटेक्ट करेगा कि मान लो हमारी कोई लेट्स से कोई न्यूक्लियर फैसिलिटी है, या फिर समझ लीजिए कि कोई बहुत ही क्रिटिकल फैसिलिटी है which is very crucial for our defence, ठीक है, कोई एयरबेस है जहां पर अगर वॉर होती है तो इमीडिएटली हमारे एयरफोर्स को मोबिलाइज किया जाएगा, तो उसकी प्रोटेक्शन के लिए आकाश वेपन सिस्टम को डिप्लॉय किया जाता है, जहां पर surface to air missile launch की जा सकती है कि अगर हवा से कुछ हमला होता है तो वहां पर उसको ध्वस्त कर दिया जाएगा, ठीक है। इसकी खास बात यह है कि ये एक ही टाइम पर मल्टीपल टारगेट्स को अटैक कर सकते हैं, ठीक है, it can target multiple targets at the same time, ठीक है, तो ये इसकी खास बात है। और एक और चीज कि ये जो आकाश वेपन सिस्टम है ना, ये मोबाइल प्लेटफॉर्म्स पर हम डिप्लॉय कर सकते हैं, जिसका मतलब है ऐसा नहीं है कि एक बार कहीं पर हमने आकाश सिस्टम बनाया तो उसके बाद उसको ईजिली मूव नहीं किया जा सकता, इट कैन बी मूव्ड। ऐसे हैवी ड्यूटी ट्रक्स जो आपको दिख रहे हैं इन पर बेसिकली ऐसे सिस्टम्स लोड किए जा सकते हैं। अब आप देख सकते हो कि न्यूज़पेपर में इत्तू सी फोटो और इत्तू सा कैप्शन आया था, लेकिन उसको हमने डिटेल में किया और थोड़ी आगे पीछे की चीज़ों को कवर किया। तो इस सीरीज के साथ डेली बने रहिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे हम सिर्फ आर्टिकल्स के पीछे नहीं जाते, हम कवर करते हैं मुद्दे, ठीक है। और जब मुद्दों की आपको नॉलेज होती है तो एग्जाम में चाहे मेंस का सवाल हो चाहे प्रीलिम्स की कोई इंफॉर्मेशन हो, मुद्दों की समझ से आपको इंफॉर्मेशन याद आ जाती है and you are able to solve that question MCQ की फॉर्म में, या फिर write a very good answer to the mains question, ठीक है। अब इसमें इसको करो, ये जो हमने तीसरी आंख से इतनी चीजें कवर की हैं, इतनी देर मैंने भव भव किया है जो, राइट, इसमें let us try to solve this question. ये क्वेश्चन आ सकता है और ये क्वेश्चन ना सिर्फ यूपीएससी में नहीं, स्टेट सिविल्स में और इवन सीएपीएफ या एनडीए एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। बताइए, identify the correctly matched pairs. Left side पर आपको डिफेंस एक्सरसाइज के बारे में बताया गया है एंड राइट साइड पर क्या बताया गया है कि इन डिफेंस एक्सरसाइज के मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, ठीक है। तो बताइए, exercise Gagan Shakti, a 10 day exercise to test preparedness for a two front war, this is true, ये मैंने आपको बताया, ठीक है। गगन शक्ति एक्सरसाइज 24 भी लिख सकते हो इसे, right. Vayu Shakti exercise, tri service live fire and manoeuvre exercise. क्या वायु शक्ति एक्सरसाइज का ये ऑब्जेक्टिव था? नहीं। वायु शक्ति एक्सरसाइज में हमने बेसिकली क्या करना था, हमने शोकेस कर दी थी हमारी मिलिट्री प्रोएस, मिलिट्री ताकत, प्राउवेस मतलब ताकत हमारी, ठीक है। और long range weapon system delivery को हमने देखना था, ठीक है। तो दिस इज द ऑब्जेक्टिव। और भारत शक्ति एक्सरसाइज, भारत शक्ति एक्सरसाइज जो है ये ट्राई सर्विस एक्सरसाइज थी जहां पर live fire and manoeuvre exercise हमने यहां पर कंडक्ट की, ठीक है। और आकाश वेपन सिस्टम को हमने बेसिकली क्या किया, इसको भी टेस्ट किया, इसको शोकेस भी किया, ठीक है। तो सिर्फ पहला पेयर करेक्टली मैच है, ठीक है। बेस्ट ऑप्शन हमने चूज करनी है, तो इसमें क्लियरली दिख रहा है कि सेकंड एंड थर्ड में ना ट्विस्ट हो रखा है, ठीक है, ट्विस्ट हो रखा है, राइट। तो इस वजह से सिर्फ एक ही पेयर करेक्टली मैच है and the answer is option A. सभी का करेक्ट है, राइट, सभी का करेक्ट है। तो जिनका करेक्ट है मेरी तरफ से अपने आप को आज एक चॉकलेट गिफ्ट कर लेना, ठीक है, पैसे पप्पू देगा, राइट। वो कैडबरी की एड की बात कर रहा हूँ, आती थी ना एक एड अमिताभ बच्चन की, जहाँ पे पप्पू पास हो गया, इस तरह का, राइट। चलो यहाँ पे अगला क्वेश्चन देते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखो हमने डिफेंस एक्सरसाइजेस को कवर किया। अब ज़्यादातर एस्पिरेंट्स को ऐसा लगता है कि डिफेंस एक्सरसाइजेस इनके ऊपर सवाल सिर्फ प्रीलिम्स में बन सकता है या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही बन सकता है, but this is not true. The understanding, और if I may say a comprehensive understanding about this particular topic, the significance of these defence exercises, it plays a really important role in helping you ace in mains, ठीक है। अब जो सिविल सर्विसेज एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो स्टेट का हो या यूपीएससी हो, तो उसमें इसकी समझ, ठीक है, ये जो डिफेंस एक्सरसाइजेस करते क्यों हैं, इससे क्या-क्या फ़ायदा हो सकता है भारत को, इसमें हमें क्या चैलेंजेस आते हैं और उन चैलेंजेस का वे फॉरवर्ड क्या है इसमें। और सबसे बड़ी बात कि ये जो डिफेंस एक्सरसाइजेस है ना, दिस इज नॉट जस्ट कि हम अब इंटरनली कर रहे हैं अपने लेवल पर, ठीक है। जितनी मैंने अभी डिस्कस की है these are all internal exercises, इसमें ज़्यादातर कोई दूसरा कंट्री इन्वॉल्व नहीं था, हमारी ही ट्राई सर्विस कोऑर्डिनेशन को लेकर ये एक्सरसाइजेस थी। लेकिन ऐसी एक्सरसाइजेस किसी दूसरे मुल्क के साथ भी की जाती हैं जिन्हें जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेस या जॉइंट डिफेंस एक्सरसाइजेस कहा जाता है, तो इनकी सिग्निफिकेंस होती है, उस पर सवाल पूछा जा सकता है या उसकी समझ आपके एसे की डायमेंशन को इंप्रूव कर सकती है, ठीक है। तो यहां पर देखो ये सवाल, discuss the significance of conducting military exercises in context of changing geopolitical dynamics of present decade. ये बड़ा टेक्निकल क्वेश्चन है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसमें आपने मिलिट्री एक्सरसाइजेस की सिग्निफिकेंस को डिस्कस करना है, तो इसकी सिग्निफिकेंस की डिस्कशन में आपने पहलू बताने हैं कि एक मिलिट्री एक्सरसाइजेस कहां कहां पे फायदा कर सकती है, ठीक है। जैसे इकोनॉमिक फायदा, ठीक है, इसको याद कर लो, P E S T A L, ठीक है, या ई एल, ठीक है। हर जगह ये सब का सब नहीं यूज होगा। पी होता है पॉलिटिकल या जियो पॉलिटिकल इस केस में, ई होता है इकोनॉमिक, एस होता है साइंटिफिक, ठीक है, या स्ट्रेटेजिक, टी होता है टेक्नोलॉजिकल, ई यहां पे एनवायरमेंटल और एल बन जाएगा लीगल, ठीक है। अब यहां पर देखो, यहां पर ये इधर इस क्वेश्चन के कॉन्टेक्स्ट में मिलिट्री एक्सरसाइजेस के जियोपॉलिटिकल सिग्निफिकेंस आप बता सकते हो, ठीक है। उसके बाद इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस बता सकते हो, साइंटिफिक सिग्निफिकेंस भी यहाँ पर बनेगी, ठीक है, स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस भी बनेगी, साइंटिफिक या टेक्नोलॉजिकल इक्वली इंपॉर्टेंट, ठीक है, वो आप कर लोगे, राइट। एनवायरमेंटल सिग्निफिकेंस कुछ खास इतना आएगा नहीं एंड लीगल सिग्निफिकेंस भी कुछ खास इतना नहीं आएगा, ठीक है, but you can see that how you have to unfurl this question. तो 150 वर्ड्स में इसका आंसर लिखना might be a challenge, but you can still try. And इस आंसर को टेक्निकल बनाने के लिए what you can do is you can name some military exercises and describe their significance, ठीक है। तो वहां पर ऐसे क्वेश्चन में साढ़े पांच, छह, साढ़े छह नंबर इस तरह से मिल सकते हैं, ठीक है। अब क्या है कि जो बच्चे न्यू हैं, जो नई नई तैयारी भी स्टार्ट कर रहे हैं, वो न्यूज़पेपर को पढ़कर ये सब चीजें नहीं समझ पाते कि उसमें से कैसे निकालना है, how I have to prepare all these things, right. और मोस्ट इंपॉर्टेंटली स्टैटिक का करंट के साथ भी लिंक होता है। Trust me and mark my words when I say कि जितना स्ट्रॉन्ग आपका स्टैटिक पार्ट होगा, आपके current affairs के ऊपर आपकी ग्रिप उतनी ही ज्यादा होती रहेगी। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, इसको ध्यान से सुनना। आप में से बहुत से बच्चे मानते हैं कि सर आप ये हर बार बोल देते हो कि स्टैटिक पार्ट में स्ट्रांग होने से करंट पर ग्रिप बन जाती है, हमें तो नहीं लगता, यूपीएससी तो करंट ही पूछती है। देखो, मोस्ट इंपॉर्टेंटली जब आपका स्टैटिक पार्ट स्ट्रांग होता है तो you are well aware about things and topics and issues which are important for UPSC IAS exam. तो जब यूपीएससी में current affairs को हमने पढ़ना होता है, current affairs इतने सारे, इतने vast and a never ending component है, इसमें से क्या पढ़ें क्या छोड़ें, इसकी क्लैरिटी तब मिलती है जब आपको एक बार माइंड में पूरा एक फ्रेमवर्क बना हुआ है कि स्टैटिक में ये टॉपिक्स थे, अब उन्हीं टॉपिक्स से रिलेटेड जो current affairs हैं दे बिकम इंपॉर्टेंट, ठीक है। This is important. Starting में इसलिए जो बच्चा है अखबार पढ़ेगा वो पूरा दिन अखबार पढ़ता रहेगा, क्यों? क्योंकि उसे पता ही नहीं है कि क्या चीज़ निकालनी है, किस चीज, कोई किस चीज़ की रेलेवेंस ही नहीं है। एक फॉरेन एम्बेसडर दूसरी जगह जा रहा है, बात कर रहा है, वो पढ़ के क्या करोगे, ठीक है। कुछ बड़ी चीज हुई उसको पढ़ना होता है, ठीक है। चलिए अब यही चीज कहते हुए मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा या सजेशन दूंगा कि देखो coaching is very important for UPSC preparation. इतना ज्यादा प्रोफेशनल एग्जाम हो चुका है, प्रिपरेशन इसकी इतनी कॉम्पिटिटिव हो चुकी है that you need guidance and regular monitoring कि आपका प्रोग्रेस कहां पर जा रहा है। इस चीज में study IQ can really help you, क्योंकि हमारे पास एक बहुत अफोर्डेबल प्राइस पे एक कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है फॉर योर प्रिपरेशन। इस कोर्स में लाइव क्लासेस के साथ साथ आपके पास 18 सेट ऑफ बुक्स भी घर पर डिलीवर किया जाएगा, जिनकी मदद से you can have a really good grip over your static part. And along with that इसी में हमारा एक करंट अफेयर प्रोग्राम भी रहता है, जहां पर डेली बेसिस पे अप्रॉक्सीमेटली वन आवर की एक वीडियो शेयर की जाती है along with print friendly PDF. बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर इसको ए फोर में दो, sorry I can't give that, but इस कोर्स के अंदर वो प्रिंट फ्रेंडली फॉर्मेट में वो पीडीएफ मिलता है, ठीक है। तो current affairs पर अच्छी ग्रिप मिल जाती है। एंड After one month we also give you monthly compilation, ताकि अच्छे से आप उसको रिवाइज कर सको। पॉइंट ए से लेके पॉइंट जेड तक, ठीक है, सारी चीजें इसमें कवर होंगी, आपका पूरा का पूरा सिलेबस कवर होगा। And not just that, prelims and mains के लिए special crash course and comprehensive test series, both prelims mains दोनों के लिए ये भी इंक्लूडेड है। एंड इंटरव्यू में भी पूरी गाइडेंस आपको मिलती है। इसको लेकर कोई क्वेरी हो तो at the rate hello Chandan Telegram पर मुझे मैसेज कर सकते हो। और हमारा न्यू बैच 13 अप्रैल से लॉन्च हो रहा है और क्लासेस हमारी रहेंगी शाम छह बजे की, ठीक है, इवनिंग सिक्स पी एम की क्लासेस रहेंगी and this will be starting from thirteen April. तो एनरोल कर लो। एंड वेबसाइट पे ये महंगा कोर्स है, अप्रॉक्सीमेटली थर्टी सेवन या फोर्टी टू थाउजेंड का कोर्स है। CSLIVE कोड लगाने से you can purchase it in only rupees thirty thousand and इसमें बुक्स अवेलेबल हैं, ठीक है, बुक्स भी अवेलेबल हैं, वो आपको मिलेंगी। आगे चलते हैं, इस आर्टिकल को देखते हैं। अब आज आप में से बहुत से बच्चों को ऑलरेडी पता होगा, घर पर भी बातें चल रही होगी कि आज क्या है, आज सूर्य ग्रहण है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में मुझे एक बार बताइए कि भारत में ये सूर्य ग्रहण विजिबल होगा? धरती पर तो देखो लग रहा है, लेकिन क्या भारत में विजिबल होगा? तो जवाब है नॉट पर्टिकुलरली। एक्चुअली ये सूर्य ग्रहण जो है ये नॉर्थ अमेरिका में विटनेस किया जाएगा and this is going to be a total solar eclipse, ठीक है, total solar eclipse on North America, जिसमें मैक्सिको, यूनाइटेड स्टेट्स और कनाडा, इनके ऊपर ये ग्रहण लगेगा, ठीक है। अब ये जो टॉपिक है आप सभी जानते हैं कि इसको हम कहां कहां कवर करते हैं, अर्थ एंड यूनिवर्स, ठीक है, या earth and our solar system. ये चीज ज्योग्राफी में भी कवर्ड है and geography is part of your GIS one, general studies one. Along with that general science में भी, फिजिक्स में हम प्लैनेट्स एंड सोलर सिस्टम इसको भी कवर करते हैं, ठीक है। तो उस लिहाज से इट्स इंपॉर्टेंट कि इसके एस्पेक्ट्स को हम पढ़ लें। बाकी ल्यूनर इक्लिप्स, सोलर इक्लिप्स, उसकी अलग अलग टर्म्स, ये आपके स्टैटिक ज्योग्राफी का भी पार्ट है, ठीक है। तो बहुत सी चीजें अब जो यहाँ पर हम कवर कर रहे हैं ये स्टैटिक चीजें ही मैं बता रहा हूँ, लेकिन क्योंकि आज एक बड़ा रेयर इवेंट हो रहा है और वो क्यों रेयर है ये भी आपको समझ लग जाएगा, तो इसलिए यहाँ पर उसकी रेलिवेंस है और सिग्निफिकेंस है। आई एम एक्सपेक्टिंग कि आज क्या डेट है, आज today is eight April. I am expecting कि अपकमिंग यूपीएससी प्रीलिम्स एग्जाम में इससे रिलेटेड सवाल आ सकता है, ठीक है, 2024 में ये क्वेश्चन आ सकता है, राइट। तो चलिए, इसमें ऐसा है कि सबसे पहले हम देखेंगे what are different types of lunar eclipse. देखो ऐसा है कि अर्थ, मून और सन, इनकी रिलेटिव पोजीशन से कुछ ऐसे कुछ ऐसे पॉइंट्स बन जाते हैं इन अ पर्टिकुलर ईयर जहां पर मून जो है वो अर्थ और सन, सन के बीच में आ जाता है। इसकी वजह से मून की शैडो अर्थ पर गिरती है एंड डिपेंडिंग अपॉन कि ये किस टाइप की शैडो बनाएगा उसके बेसिस पे हम ल्यूनर इक्लिप्स को या सूर्य ग्रहण को, ल्यूनर नहीं ये सोलर इक्लिप्स है, अपॉलोजीज, ठीक है, दिस इज सोलर इक्लिप्स. सूर्य ल्यूनर इक्लिप्स तो कुछ और होगा ना, सोलर इक्लिप्स है, आई अपोलोजाइज फॉर दिस, ठीक है। इसको हाँ, this is not type of lunar eclipse, this should this is solar eclipse, ठीक है, पार्शियल सोलर, सोलर, ठीक है, सोलर सूर्य ग्रहण है ये, ठीक है, इसको ठीक कर लो, सूर्य ग्रहण है, ठीक है, ये सूर्य ग्रहण है। चलिए अब इसमें है कि डिपेंडिंग कि किस तरह की शैडो बनेगी उसके बेसिस पे हम सूर्य ग्रहण को चार भागों में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है, चार भागों में डिवाइड कर सकते हैं, राइट। कुछ गलत तो नहीं मैं बता रहा? हाँ, सोलर इक्लिप्स है, सोलर इक्लिप्स ही है, ठीक है। चलो, अब इसमें क्या है कि जब टोटल सोलर इक्लिप्स होता है, टोटल सोलर इक्लिप्स में क्या होता है कि मून ऑलमोस्ट पूरी तरह रिलेटिव टू अर्थ ऑलमोस्ट पूरी तरह वो सूर्य को ढक देगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस इमेज में पूरी तरह से ढका हुआ है, बट क्योंकि सूर्य का तेज ही इतना ज्यादा है कि थोड़ा सा इस तरह से रेज यहाँ से निकलती हैं, but otherwise it is covered. Usually जब मून धरती के थोड़ा पास होगा तब इस तरह का इक्लिप्स बनता है, ठीक है, क्योंकि आप कभी ना टॉर्च लगाना और दीवार पर टॉर्च को मारना, एक ऑब्जेक्ट पकड़ना, लेट्स से कोई छोटी सी बॉल आपने पकड़ ली, तो वो बॉल टॉर्च के जब पास होगी तब जो शैडो बनेगी वो थोड़ी सी फेडेड होगी, और जैसे जैसे आप दीवार के पास उसको लेके आओगे वो शैडो जो है वो थोड़ी सी शार्प बनेगी, ठीक है, क्योंकि रिलेटिव टू, रिलेटिव फ्रॉम दीवार, रिलेटिव फ्रॉम द वॉल, वो एक तरीके से टॉर्च को पूरी तरह से कवर कर रहा है, ठीक है। तो यहां पर जब पूरी तरह से ऑलमोस्ट कवर हो रहा है सन, तो वो टोटल सोलर इक्लिप्स बनेगा, ठीक है। फिर होता है पार्शियल सोलर इक्लिप्स। अब क्योंकि आप जानते हो कि जो अर्थ मून, अर्थ का रेवोल्यूशनरी ऑर्बिटल प्लेन, ठीक है, रेवोल्यूशन करने वाला जो ऑर्बिटल प्लेन है, लेट मी शो यू, ठीक है, ये देखो अर्थ जो है सन के इर्द गिर्द रिवॉल्व करती है और मून जो है वो अर्थ के इर्द गिर्द रिवॉल्व करता है, ठीक है। तो एक तरह से, एक तरह से अर्थ का ऑर्बिटल प्लेन इस तरह से है और मून का ऑर्बिटल प्लेन कुछ इस प्रकार से है, तो इन दोनों के बीच में जो एंगल है दैट इज 5 डिग्री, ठीक है। तो ऐसे कई बार होगा कि जब मून अर्थ और सन के बीच में आया तो वो प्रॉपरली सेंटर में नहीं आया, ठीक है, प्रॉपरली सेंटर में नहीं आएगा, सन का सिर्फ कुछ ही हिस्सा है उसको ढकेगा, तो उसको क्या कहते हैं, that is called as, that is called as partial solar eclipse, ठीक है, कि सन का कुछ ही पोर्शन इसको ढक दिया मून ने, right. Then there is something called annular solar eclipse. Annular solar eclipse कब एग्जिस्ट करेगा, ठीक है, यहां पर भी देखो सन और अर्थ के बीच में मून परफेक्टली एग्जिस्ट करेगा, बट यहां पर जब मून सन के पास है ज्यादा, या आप कह लीजिए कि अर्थ से सबसे फारदेस्ट पॉइंट की तरफ जब होगा और सन और अर्थ के बीच में आ रहा है, तब ये इस तरह का सोलर इक्लिप्स बनाएगा। द रीजन इज कि जब वो सन की तरफ या अर्थ से थोड़ा दूर होगा, ठीक है, दूर होने की वजह से क्या होगा कि सन का कुछ पोर्शन विजिबल होगा, तो एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनेगा, ठीक है, एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनेगा। This is how annular solar eclipse is different from total solar eclipse. और हाइब्रिड सोलर इक्लिप्स कब होता है, जब मून ट्रांजिशन में होता है, ठीक है, जब ट्रांजिशन में होता है from total solar eclipse to annular solar eclipse, ठीक है, कि मून की मूवमेंट हो रही है, अर्थ की भी मूवमेंट हो रही है, तो इनिशियली हमें टोटल सोलर इक्लिप्स दिख रहा था, लेकिन धीरे धीरे समय के बीतने से वो एनुलर बन गया, ठीक है, या फिर पार्शियल नजर आ रहा था लेकिन समय थोड़ा सा पास हुआ और वो एनुलर बन गया, तो इसको हम हाइब्रिड सोलर इक्लिप्स कह देते हैं, ठीक है। अब इसमें देखो क्या है कि यूजुअली अर्थ और सन के बीच में मून आफ्टर एवरी 29.5 डेज आएगा, ठीक है, क्योंकि the time taken by moon to complete its one revolution around the earth, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको याद रखना। Time taken by moon to complete its one revolution around earth, it takes approximately 29.5 days. लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा कि हर 29.5 डेज के बाद सोलर इक्लिप्स आ रहा है, क्योंकि मून अर्थ और सन के बीच में आ रहा है। ऐसा इसलिए नहीं होगा because of this 5 degree angle between the plane of earth's revolution around sun and moon's revolution around earth, ठीक है। तो उसमें, उसमें होता ही है कि जब इंटरसेक्शन हो रही है इन दो ऑर्बिट्स की, जहां पर इंटरसेक्शन हो रही है वो पॉइंट्स ऐसे बनेंगे जहां पर मून, अर्थ और सन ये एक सिंगल लाइन में आएंगे। नहीं तो कभी क्या हो सकता है कि ये सन है, ठीक है, व्हाइट मार्कर यूज करते हैं हम, ठीक है, थोड़ा सा आपको अच्छे से समझाने के लिए। देखो ये सन है, ठीक है, मून यहां पर हो सकता है और अर्थ यहां पर हो सकती है, ठीक है। जब ऐसे केस में इतने हिस्से में डे लाइट है, ठीक है, इतने हिस्से में डे लाइट है, और क्योंकि थोड़ा सा टिल्ट है तो मून टेक्निकली है तो इन दोनों के बीच में, लेकिन ऐसे भी सेंटर, ऐसी पोजीशन नहीं है उसकी कि वो अपनी शेडो कास्ट कर सके, ठीक है। तो इस वजह से कुछ ही पॉइंट्स होते हैं जहां पर ये ऑर्बिट इंटरसेक्ट करते हैं ना, इन पॉइंट्स को कहते हैं नोड्स, ठीक है। तो जब मून इन नोड्स के ऊपर आता है, वो पोजीशन हमारी बनती है जब सन, मून और अर्थ ऐसे एक लाइन में आ जाते हैं, और तब ग्रहण दिखता है, तब सोलर इक्लिप्स दिखता है, ठीक है। And depending upon, again depending upon कि आप किस लैटिट्यूड पर हो, अर्थ में किस लैटिट्यूड पर हो, ठीक है, तो उस हिसाब से आपको टोटल या पार्शियल इक्लिप्स दिखेगा, ठीक है। तो कुछ जगहों पर टोटल इक्लिप्स दिख रहा है, लेकिन पैसिफिक ओशन या अटलांटिक ओशन की कुछ जगहों पर हमें पार्शियल इक्लिप्स नजर आएगा, ठीक है। और एक जगह पर जब टोटल इक्लिप्स नजर आता है एक बार, तो उसके बाद अगला टोटल सोलर इक्लिप्स जो है वो 400 साल के बाद दिखेगा। अगेन इसके पीछे जो रीजन है, it is this 5 degree tilt between earth's orbit around sun and moon's orbit around earth, ठीक है। तो एक बार आने के बाद अगली बार, ठीक है, 400 साल लगेंगे वापस उसी तरह की सिचुएशन क्रिएट करने में, राइट। आई होप ये चीज समझ लग गई है। अब इसमें हम ज्यादा पीएचडी करेंगे तो हम एस्ट्रोफिजिसिस्ट का कोर्स शुरू कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको स्टैटिक पार्ट से एक बार रिवाइज कर लेंगे। स्टैटिक पार्ट में ज्योग्राफी की एनसीईआरटीज में ये चीजें दे रखी हैं, जहां पर एक्लिप्सेस, पेनम्बरा, अम्बरा, ये सारी टर्म्स आपको समझा जा-, समझाई जाती हैं, ठीक है। उनको एक बार अगर पढ़ लिया आपने, ठीक है, अगर उसके ऊपर आपकी ग्रिप अच्छी है तो आई एम वेरी श्योर कि इसमें आपको लगेगा कि सर कुछ भी नया नहीं बता रही है, हमें ऑलरेडी पता है, ठीक है। ऑलरेडी जिनको पता है उनको ये नया लग सकता है, जो कि है क्वेश्चन, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तीन स्टेटमेंट्स दे रखी हैं आपको, you have been given three statements and correct statement को हमने क्या करना है, आइडेंटिफाई। स्टेटमेंट वन कह रही है कि a place witnessing a total lunar eclipse Will witness it again nearly 400 years later. एक बार जिसने देख लिया 400 साल बाद देखेगा, ये ट्रू है, इसको मैंने समझा दिया, ठीक है, ये हमने न्यूज़पेपर के आर्टिकल के थ्रू भी जान लिया। सेकंड स्टेटमेंट कह रही है कि orbital planes of earth's revolution around sun and moon's revolution around earth are at an angle of 5 degree to each other, ठीक है, ये भी ट्रू है। Umbra covers less than 1% of globe during a during a solar eclipse, इसको ठीक कर लो, ड्यूरिंग अ सोलर इक्लिप्स, ठीक है, ये भी ट्रू है। तीनों स्टेटमेंट्स ट्रू है, आंसर क्या बन गया, सी। अब अम्ब्रा क्या होता है ये देख लो, ये डायग्राम देख लो, ठीक है, आपने अपनी एनसीईआरटी में भी इस डायग्राम को देखा होगा। देखो जब मून, अर्थ और सन ऐसे वन एक लाइन में आ जाते हैं तब क्या होता है कि सन अपनी लाइट भेज रहा है, ठीक है, सन की जो है reflection, basically it is emitting light, right, and it is not a point source, sun point source नहीं है, ठीक है। तो आपको रे डायग्राम अगर थोड़ा सा याद हो जो टेंथ तक हम करते हैं, I think tenth standard and eighth standard में हम कुछ रे डायग्राम्स भी बनाते हैं जहां पर प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट भी हम पढ़ते हैं, and they are also important for your civil services exam, ठीक है, कभी कभी उस पर भी सवाल पूछ लिया जाता है। तो इसमें क्या है, रेज इस तरह से निकलेंगी, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हो कि दो तरह का एक शेडो वाला रीजन बन रहा है। जो ये सेंटर वाला शेडो वाला रीजन है, ठीक है, ये डार्केस्ट पॉइंट होता है जब भी सोलर इक्लिप्स बनेगा। इस डार्केस्ट रीजन को अम्बरा कहा जाता है, और वो रीजन जहां पर थोड़ी लाइट शेडो बनती है that is called as penumbra, ठीक है, that is called as penumbra, ठीक है। ये दो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, तो उसको याद रखना। तो ये जो डार्केस्ट पॉइंट, ये जो शेडो बनता है ना, तो क्योंकि सन के कंपैरिजन में मून बहुत ही छोटा सा ऑब्जेक्ट है और अर्थ के कंपैरिजन में भी मून का साइज काफी छोटा है, तो इसलिए जब ये शेडो कास्ट करेगा it will hardly cover one percent of the entire globe, बहुत छोटी सी जगह पर वन परसेंट। और वही ये मतलब लेजेंड्स क्रिएट हो रखे हैं, ठीक है, हर कल्चर में कुछ ना कुछ लेजेंड्स हैं कि ऐसे जहां पर ऐसे क्या कहते हैं इसको, ग्रहण लगता है, वो ग्रहण का बिल्कुल केंद्र जो है वहां पर कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटीज हो जाती हैं, ठीक है, दीज आर लेजेंड्स, ठीक है। Yes, to some extent scientifically अगर हम देखें तो कई बार कहा जाता है कि जब अर्थक्वेक, ठीक है, कुछ अर्थक्वेक्स होते हैं, they coincide with solar eclipses, ठीक है। उसके पीछे सीधा सीधा रीजन ये है कि ग्रेविटेशनल पुल जो है, ठीक है, सन और मून की ग्रेविटेशनल पुल जो है वो एक ही साइड पर आ गई, ठीक है। तो कई बार इससे कुछ एबनॉर्मल एक्टिविटीज देखी जा सकती हैं, ठीक है, बट स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन जो है उसके ऊपर रिसर्च अभी भी चल रहा है। हमने अभी इतना ही करना है, आगे चलते हैं, ठीक है। Let's move to the next article. अगले आर्टिकल में ना पॉलिटी से काफी इंपॉर्टेंट एक मुद्दा शेयर किया गया है। आप में से जिन लोगों ने 2023 का यूपीएससी मेंस देखा, उसमें अगर आप क्वेश्चंस को एनालाइज करोगे उसमें आपको दिखेगा एक पैटर्न। पैटर्न क्या है कोई मुझे बता सकता है? 2023 के मेंस में एक यूनिक चीज सामने आ रही थी जो यूपीएससी सवाल पूछ रहा है, ठीक है। तो उसमें क्या मुझे कोई बता सकता है कि पैटर्न क्या है, वो यूनिक चीज क्या है जो 2023 के मेंस में हम देख सकते हैं, बताइए।
Very good Zinedine, it is interlinkage, ठीक है। क्रॉस सेक्शनल लिंकेज भी उसको कहा जा सकता है, जिसका मतलब यह है कि एनवायरमेंट की चीज को पॉलिटी से रिलेट किया जा रहा है, राइट। साइंस की चीज को किससे रिलेट किया जा रहा है? एथिक्स से, right, so on and so forth, ठीक है। और नहीं, करंट स्टैटिक की रिलेशन तो डेफिनेटली रहती ही है, बट क्रॉस सेक्शनल लिंकेजेस ये काफी ज्यादा देखने को मिली थी इन यूपीएससी 2023। तो ये जो आर्टिकल है ना उस लिहाज से काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दी है, एक रूलिंग दी है, जहां पर उन्होंने आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 के स्कोप को एक्सपैंड कर दिया है, एंड राइट टू और what we can say is right against adverse effect of climate change will also be part of right to life and equality. Right to life and right to equality. Right to equality कौन से आर्टिकल में गिवन है? आर्टिकल 14 में, and right to life article 21 में, ठीक है। तो इस मुद्दे के थोड़े से पहलू समझ लेते हैं, राइट। ये थ्री जज बेंच एक केस सुन रहा था, तो वहां पर ये रूलिंग दी गई। आर्टिकल 14 की लैंग्वेज आप जानते हो, समझते हो कि बेसिकली स्टेट जो है वो किसी भी व्यक्ति को इक्वालिटी बिफोर लॉ डिनाई नहीं करेगी, कि कानून के सामने जनरली इक्वालिटी बिफोर लॉ रहेगी। हाँ, कुछ एक्सेप्शंस होती हैं प्रेसिडेंट, गवर्नर, इन सब के लिए, बट जनरली स्टेट यानी कि सरकार और उनका कोई इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, डेफिनेशन ऑफ स्टेट भी आप सबको पता है, कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन कर रखा है, और सुप्रीम कोर्ट के अलग अलग जजमेंट्स भी व्हाट स्टेट इज इसको डिफाइन करती है। लक्ष्मीकांत इसके लिए पढ़नी पड़ेगी, ठीक है, it's an important book. It does not deny any person equality before law और equal protection of laws within the territory of India, ठीक है, इक्वल प्रोटेक्शन और इक्वालिटी ऑफ लॉ ये रहती है, राइट। और religion, race, caste, sex, place of birth, ठीक है, सेक्स यहां पर मतलब जेंडर, राइट। तो इसके बेसिस पे हम डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे। और आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ, ठीक है, ये क्या करता है? ये basically protection of life and personal liberty करता है, जिसमें क्या है कि कोई भी व्यक्ति अपनी लाइफ या पर्सनल लिबर्टी मतलब उसकी डिनाई नहीं की जाएगी, उस पर कर्टेलमेंट्स नहीं लगेगी, except according to procedure established by law, ठीक है। लॉफुली क्रिएटेड प्रोसीजर से कुछ रिस्ट्रिक्शंस लग सकती हैं कि मान लो कोई क्रिमिनल है, ऑब्वियसली उसको तो कन्फाइन करना पड़ेगा ना हमें, तो उसकी लिबर्टी जो है, his liberty would end when the liberty of society in general needs to be protected, ठीक है। ऐसे क्रिमिनल्स खुले घूमते रहेंगे तो फिर आप और मैं तो डर डर के निकलेंगे घर के बाहर, पहले देखेंगे इधर उधर कोई है तो नहीं, फिर बाहर जा रहे हैं, फिर दिख गया कोई वो क्रिमिनल, फिर वापस चले गए अंदर, ठीक है, वहां पर <laughs> काफी गड़बड़ हो सकती है। तो ऐसे केस में प्रोसीजर्स एस्टैब्लिश होते हैं लॉ के अकॉर्डिंगली, तो विदाउट देम, इनको यूज के बिना आप किसी की लिबर्टी ऐसे एनक्रोच नहीं कर सकते, ठीक है। अब इसमें क्या है कि जो केस चल रहा है, ये केस क्या है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के ऊपर जो केस मैंने आपको बताया था ना कि ट्रांसमिशन लाइन से टकरा कर ये भारी सा बेचारा पक्षी जो राजस्थान का स्टेट बर्ड भी है, ये अपनी जान गंवा देता है, ठीक है। काफी सारी कैजुअलिटीज हो रही हैं और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड ये फ्लैगशिप स्पीशीज है किसका, डेजर्ट इकोसिस्टम का। तो इसके ऊपर केस सुनते हुए सुप्रीम कोर्ट ने एक रूलिंग दी थी कि इन ट्रांसमिशन लाइंस को अंडरग्राउंड कर दिया जाए। फिर दोबारा रिवाइज रूलिंग की कि जहां पर उन्होंने कहा कि सरकार ने एक एफिडेविट के अंडर बताया है कि इन ट्रांसमिशन लाइंस को अंडरग्राउंड करना इज वेरी इनफिजिबल, राइट। तो उसमें उन्होंने कहा कि इसके ऊपर एक कमेटी बिठाई जाए और कुछ ऑल्टरनेट इस पर ढूंढे जाएंगे, एंड मीन वाइल जितनी जल्दी हो सके रीन्यूएबल एनर्जी के ऊपर आप फोकस करो, ठीक है। तो उसमें क्या है कि बेसिकली रिन्यूएबल्स के ऊपर जब बात हुई ना, तो वहीं से एक पॉइंट निकल के आया कि कार्बन एमिशंस भी कम होनी चाहिए। और डी वाई चंद्रचूड़ जी जो basically chief justice of India है, उन्होंने यही कहा कि क्लाइमेट चेंज से भी बचने की जरूरत है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज के एडवर्स इंपैक्ट जो है वो अलग अलग लोगों पर अलग अलग तरीके से इंपैक्ट करता है, ठीक है, और किसी की जान के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा गहरा प्रभाव उसके ऊपर पड़ सकता है, राइट। तो क्योंकि आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इन चीज़ों को प्रोटेक्ट करते हैं, तो इसलिए क्लाइमेट चेंज के एडवर्स इंपैक्ट के ऊपर भी सरकार का पूरा काम है कि इसके ऊपर भी पूरी तरह से काम किया जाए, ठीक है। तो ये बेसिकली इस केस का बैकग्राउंड है। इसी के साथ साथ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने article 48A and clause G of article 51A, ये दोनों आर्टिकल जो हैं ये कहां पर मौजूद हैं? Directive principles of state policy में, ठीक है। जहां आर्टिकल 14 और 21 तो पार्ट थ्री में है, ये directive principles of state policy में है। आर्टिकल 48A क्या कहता है? It basically lays down directive principle for protection and improvement of the environment and safeguarding forest and wild life. क्या मतलब सरकार का ये एंडीवर रहना चाहिए कि वो एनवायरनमेंट को इंप्रूव करे, फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को भी कंजर्व करे, ठीक है। तो जीआईबी की कंजर्वेशन को लेकर भी इसकी रेफरेंस एक तरीके से आ गई थी। 51A की क्लॉज जी ये बेसिकली क्या कहती है कि हर सिटीजन की ये ड्यूटी है कि वो प्रोटेक्ट करे, इंप्रूव करे किसको? नेचुरल एनवायरनमेंट को, जिसमें फॉरेस्ट, लेक, रिवर और वाइल्ड लाइफ ये सारी चीजें इंक्लूडेड है, ठीक है। तो इन दोनों का भी हवाला देते हुए इन्होंने क्या कहा कि कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस बेसिकली ये बता रहे हैं, it is implying that recognition of right to a clean environment and protection against adverse effect of climate change is a very crucial part of our constitution. ठीक है, ये बेसिकली केस जो है ना, ये जो एक्सप्लेनेशन है पूरे मुद्दे की यही है, ठीक है। इसके बाद इसको आप एक बार रीड कर लीजिएगा, क्वेश्चन पर सीधा चलते हैं, ठीक है। क्वेश्चन पे करना, ये क्वेश्चन करना जरूरी है। क्वेश्चन पर आकर आपको समझ लगेगी कि ये जो चीज़ हमने समझी, ये जो चीज़ पढ़ी, एग्जाम में सवाल कैसा बन सकता है। अब बड़ी शिद्दत से, बड़े आराम से इस क्वेश्चन की सारी स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़िएगा और मुझे बताइएगा कि कौन सी स्टेटमेंट ट्रू या फॉल्स है। न्यू स्टूडेंट्स जो हमारे साथ जुड़े हैं वो आंसर बता रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको अपना आंसर कैसे बताना है कि वन ट्रू है कि फॉल्स है, टू ट्रू है कि फॉल्स है, थ्री ट्रू है कि फॉल्स है, ऐसे आप कॉमेंट कर सकते हैं, ठीक है। राजीव एंड जिनदिन ने डायरेक्टली आंसर बता दिया है और वो कह रहे हैं option C is the answer, ठीक है, option C is the answer, right. And Amit congratulations, आप सही बता रहे हैं, ठीक है। और राजीव और जिनदिन को देखकर सभी बच्चे सी बता रहे हैं। देखो क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ा राजीव एंड जिनदिन, ये देखो ये गलतियां करते हैं हम जब हम प्रैक्टिस नहीं करते एमसीक्यूज की, आप सारी चीजें समझ चुके हो, लेकिन एमसीक्यू की प्रैक्टिस क्यों इंपॉर्टेंट है? नाउ अंडरस्टैंड दिस। क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है अ पर्सन इन इंडिया, ठीक है, a person in India can seek justice in a court of law against violation, can seek justice in a court of law against violation of his right against adverse effects of climate under which of the following provisions of Indian Constitution. जब कोर्ट में वो जस्टिस लेने के लिए जा रहा है कॉन्स्टिट्यूशन का हवाला देते हुए, है ना, तो वहां पर जस्टिशिएबल प्रोविजंस ही यूज होंगी ना। तो क्या directive principles of state policy are they justiciable in nature? ये सुप्रीम कोर्ट क्या टाइम टू टाइम कह चुके हैं ना कि हाँ जस्टिशिएबल नहीं है वो, ये फिक्स है, लेकिन हाँ थोड़ा सा हम उसको रेफर करेंगे in order to put certain restraints और give certain directions to the government, that is state. Rajiv clear? अब जिनदन क्लियर? फर्स्ट ट्रू है, सेकंड ट्रू है, ये नहीं है, ये भी नहीं है, ठीक है। तो आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन बी, ठीक है, आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन बी, ठीक है। डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स जो हैं वो state policy, right, directive principle of state policy they are not justiciable, right. तो बी आंसर है because three and four are DPSPs which are not justiciable in nature. आपके लिए आंसर में ये लिख भी दिया है, ठीक है। अब देखो मींस की मैंने बात की कि क्रॉस सेक्शनल लिंकेजेस होते हैं, तो क्रॉस सेक्शनल लिंकेजेस को समझना बड़ा जरूरी है, राइट। तो क्वेश्चन क्रॉस सेक्शनल लिंकेजेस बनाते हुए कैसे आ सकते हैं? और हाँ वो याद है किसी को? अभी इसको, इसको भूल जाओ, इसको ना देखो अभी, अभी, अभी मुझे देखो और सुनो। मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि क्या किसी को वो याद है 2016 के मेंस में ना एक बड़ा बड़ा गंदा क्वेश्चन आ गया था कोएलो केस के ऊपर। कोएलो केस के ऊपर एक क्वेश्चन आ गया था, क्या किसी को पता है ये आया था और उसका आंसर भी हमें लिखना था, ठीक है। और उस टाइम पर, उस टाइम पर 95% बच्चों को याद ही नहीं आया था कि ये कोएलो केस क्या है, ठीक है। इवन कई टॉपर्स भी ऐसे थे जो फाइनल मेरिट लिस्ट में जिनका रैंक भी आया, उनको भी उस समय पर नहीं याद आया था that what the hell is Coelho case, जबकि ऑल्दो ये दिया होता है बुक्स में, स्टैंडर्ड बुक्स में, लेकिन हमारी आंखों से निकल जाता है कई बार, ठीक है, वही मिस इट, या उस टाइम प्रेशर कंडीशन में एकदम से याद नहीं आता कि कोएलो केस था क्या, ठीक है। Why third is wrong? Directive principle of state policy, इसलिए थर्ड इज रॉन्ग राणू, ठीक है। डायरेक्टिव प्रिंसिपल है ना, तो डीपीएसपी जस्टिशिएबल नहीं होते, DPSPs are not justiciable, that is why third is wrong, बता तो दिया है। तो यहां पर ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, there is an urgent need for India to shift to solar power, ठीक है। Analyse this statement in context of recent ruling of Supreme Court in M K Ranjit Singh case, ठीक है। ये एम के रंजीत सिंह केस ना, यही ग्रेट इंडियन बस्टर्ड वाला केस है, ठीक है, जीआईबी वाला केस, उसका नाम रंजीत सिंह केस है। उसकी बातें सुनते सुनते ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इसको क्या किया है, एक्नॉलेज किया है कि सोलर पावर की तरफ बढ़ना पड़ेगा। काहे बढ़ना पड़ेगा? क्योंकि हमें डीकार्बनाइज करना है खुद को, कार्बन न्यूट्रल बनना है। क्यों बनना है कार्बन न्यूट्रल? क्योंकि क्लाइमेट चेंज स्यापा क्रिएट कर रहा है, ये स्यापा क्रिएट कर रहा है, तो इससे बचने की जरूरत है। तो इसलिए आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 प्लस डीपीएसपी की कुछ क्लॉजेस को इंटरप्रेट करते हुए इट इज इंपॉर्टेंट कि भाई हम सोलर पावर की तरफ बढ़े, ठीक है। इसको बेसिकली एक्सप्लेन करना है, right. So this is again a little bit technical question, a difficult question. अगर एकदम से पेपर में आएगा, बहुत से बच्चे समझ ही नहीं पाएंगे, याद ही नहीं आएगा किसी को कि रंजीत सिंह केस था क्या, ठीक है। लेकिन अब आपको पता लग गया कि रंजीत सिंह केस जीआईबी के साथ डील कर रहा है, right, plus climate change and basically climate change and right to life and right to equality, इसको आपस में लिंक बना रहा है, कनेक्शन बना रहा है, ठीक है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में आपको इसमें समझाना है, ठीक है, उस कॉन्टेक्स्ट में समझाना है। तो इसका जो एक स्ट्रक्चर है ना, मैं एक ब्रीफ में आपको स्ट्रक्चर बताता हूं। सबसे पहले तो आप बताओगे कि ये रंजीत सिंह केस है क्या, ठीक है। रंजीत सिंह केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या रूलिंग दी कि जैसे अंडरग्राउंड ऑफ वायर्स कर दिया जाए, ठीक है, लेकिन वो फिजिबल नहीं है, तो इसके ऊपर फर्दर अभी डेवलपमेंट चल रही है। उसके बाद आप समझाओगे कि Supreme Court while hearing the arguments, right, highlighted the urgent need for India to shift to solar power in the context of following facts, ठीक है। वो फैक्ट्स क्या आएंगे? Relation with context of article 14, उसमें आप एक्सप्लेन करोगे कि आर्टिकल 14 को सुप्रीम कोर्ट ने कैसे इंटरप्रेट किया, कॉन्टेक्स्ट ऑफ आर्टिकल 21 उसमें कैसे किया, आर्टिकल 48A, आर्टिकल 51A, ठीक है। चार पॉइंट्स हो गए, हो गया, डायमेंशंस पता लग गई, खत्म बात, ठीक है, डन, ठीक है। तो इस तरह से 15 नंबर का बन जाएगा, ठीक है। अब ये ट्रिक और ये टेक्निक्स के how to analyse these things, how to write really good answers, ये हमारे पी टू आई पार्ट का, पी टू आई प्रोग्राम का बड़ा एसेंशियल फीचर है, क्योंकि इसमें ना केवल लाइव क्लासेस के थ्रू आपको चीज़ें समझाई जाती हैं, बल्कि हर हर लाइव क्लास में जब आप एक कॉन्सेप्ट को कवर कर लेते हैं तो उससे रिलेटेड एक मेंस क्वेश्चन आपको दिया जाता है, so that you can try it and improve upon your answer writing skills. जो आंसर राइटिंग स्किल्स है ना, ये याद रखना, अल्टीमेटली यही है जो आपका एग्जाम क्लियर करवाने में हेल्प करेगी। तो जो बच्चे वर्किंग प्रोफेशनल्स या अभी कॉलेज में हैं and they want to start early, ठीक है, उनको मैं सजेस्ट करूंगा कि आप हमारा P two I long term batch में एनरोल कर सकते हैं। Otherwise this is a 45,000 rupee course, लेकिन CSLIVE कोड लगाकर आप 36,000 में इस कोर्स में एनरोल हो सकते हैं। इसका फायदा ये रहेगा कि देखो, वर्किंग प्रोफेशनल्स को मैं ये कहूंगा कि क्योंकि आपके पास थोड़ा टाइम क्रंच रहता है, तो आप देखो 2025 को टारगेट कर सकते हो, that is an option. But उसमें क्या होता है कि आपकी अप्रोच फिर ना थोड़ी गड़बड़ हो जाती है। आप कोशिश करोगे कि ओके मैंने थोड़े से कंपोनेंट्स कर लिए, कोर कंपोनेंट से शुरू करेगा हर कोई, polity, history, geography, economy and environment, ठीक है, थोड़ा सा आईआर पढ़ लिया, हल्का फुल्का सिक्योरिटी और एथिक्स शायद हो ही ना पाए, शुरू भी ना हो पाए। उस केस में प्रीलिम से पहले तो शायद आप खुद को प्रिपेयर कर लो कि current affairs का भी तड़का लगाकर मैंने स्टैटिक के ये बिग फोर सब्जेक्ट्स अपने ऐसे कवर किए कि मेरा प्री निकल गया, लेकिन आपका ऑप्शनल शायद सॉर्टेड ना हो, आपका एथिक्स शुरू ही नहीं हुआ था, इंटरनेशनल रिलेशंस और जो सिक्योरिटी है प्लस वर्ल्ड हिस्ट्री के कंपोनेंट ये हुए नहीं, तो होगा क्या कि प्री बड़ी मुश्किल से क्लियर होता है, वो क्लियर तो हो जाएगा पर मेंस में फंस के दोबारा अटेम्प्ट देना पड़ सकता है। और फिर अगले प्री का टाइम आ जाता है तब तक कि मतलब सितंबर एंड तक ये खत्म हुआ तो फिर आपके पास क्या है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर एंड थोड़ा सा जनवरी, उसके बाद फिर से प्री की तैयारी करनी पड़ेगी। तो इन चार महीनों में थोड़ा सा तो कूल ऑफ करोगे। तो ये कंपोनेंट्स क्या है कि हमेशा ढीले रह जाते हैं and you enter into repeated cycle of failed attempts. तो उससे बेटर ये है कि मैं बहुत जेन्युइन सजेशन दे रहा हूं, अपना टारगेट ईयर 2025 की जगह 2026 कर दो और वहां पर पूरे सिलेबस को कंप्लीट करके then give 2026 attempt with full vigour, right. तो उनके लिए ये लॉन्ग टर्म है जिनके पास टाइम क्रंच है, यूजुअली कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स, क्योंकि उन्हें अपनी क्लासेस के साथ पढ़ाई करनी होती है, एंड वर्किंग प्रोफेशनल्स, उन्होंने जॉब के साथ पढ़ाई करनी होती है, उनके पास प्रॉब्लम रहती है। तो इसमें ये कोर्स हेल्प करेगा क्योंकि कोर्स का डिजाइन ही ऐसा है कि मैक्सिमम चीजें हम क्लास में कवर करते हैं। घर जाकर आधा घंटा या 40 मिनट भी अगर आप दे दो क्लास में सिखाई बातों का, right, so over a period of nearly one and half year आपके अच्छा ग्रिप बन जाता है कंटेंट पे। एंड इसमें मान लो किसी का मन किया 2025 का एग्जाम देने का, तो प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स 25 का भी मिलता है, 26 का भी मिलेगा, सेट ऑफ 18 बुक्स भी मिलेगा for your effective revision and having a good grip over your static part, ठीक है। So you can enrol, CSLIVE code use कर सकते हो, डिस्काउंट इससे मिल जाएगा। और कोई डाउट है तो टेलीग्राम पर at the rate hello Chandan यहाँ पर मुझे मैसेज भेज सकते हो। फिर चलते हैं अगले मुद्दे पर, PMLA, prevention of money laundering act, ये बहुत ज्यादा न्यूज में है। इसमें क्या दिक्कत आ रही है कि over a period of time ना पीएमएलए बड़ा ही ना दंतदार, ठीक है, कि बहुत ही शार्प टीथ इस एक्ट के आ गए हैं और इसके ऊपर एलिगेशंस लग रही हैं कि इस एक्ट को ना इतनी बार अमेंड करके इसका मिसयूज ज्यादा हो रहा है, राइट। तो over a course of time PMLA में कुछ सिग्निफिकेंट चेंजेस इंट्रोड्यूस हुए हैं, specially you know after 2014, right. तो इसमें बेल के लॉ के ऊपर कुछ चेंजेस हुए थे, रेट्रोस्पेक्टिव एप्लीकेशन इसमें इंट्रोड्यूस हुई थी कि इस लॉ के पहले भी अगर किसी ने मनी लॉन्ड्रिंग की है तो उसके ऊपर भी इसकी धाराएं लग सकती हैं, ठीक है। एंड पुलिस को, पुलिस को या फिर इस केस में एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट को बहुत वाइड पावर्स दी गई हैं, ठीक है। अब सुप्रीम कोर्ट ने एंड अलग-अलग कोर्ट्स ने अपनी अलग-अलग जजमेंट्स में इन सभी चेंजेस को अपहोल्ड किया है। ऐसा कहीं नहीं कहा कि they violate the provision of constitutions, लेकिन violate the provisions of constitution, लेकिन ऑपोजिशन, राइट, और कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज की कुछ एलिगेशन है, राइट। तो इसमें इनका कहना है कि एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट जो है ना वो एक ऑल्टरनेट लीगल सिस्टम क्रिएट करने की कोशिश हो रही है उससे, क्योंकि एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट पुलिस नहीं है, it is not police, right. CrPC के सिस्टम से ये बाहर काम करता है और पीएमएलए में क्योंकि ईडी को पावर है तो ED does not necessarily follows the criminal procedure code, ठीक है, सीआरपीसी को फॉलो नहीं करता, राइट। इसलिए यूजुअली क्या होता है कि पुलिस में जब पुलिस अरेस्ट करती है किसी को और उसके सामने कोई स्टेटमेंट दी जाती है तो वो स्टेटमेंट कोर्ट में मान्य नहीं होती, क्योंकि ये एज्यूम किया जाता है कि पुलिस थोड़ा टॉर्चर करके भी कबूल करवा सकती है। लेकिन क्योंकि ईडी सीआरपीसी के सिस्टम के बाहर है तो ईडी को दी गई स्टेटमेंट जो है ना that is admissible in court. इसी के साथ साथ पीएमएलए का एक सेक्शन 45 है, ठीक है। सेक्शन 45 क्या करता है, बेल प्रोविजंस के बारे में बात करता है। तो यूजुअली क्या होता है कि बेल काफी सारे दूसरे क्रिमिनल केसेस में भी बेल मिल सकती है, लेकिन पीएमएलए एंड यूएपीए में bail is an exception, right. ये तभी मिलेगी जब जज 100% सेटिस्फाई हो जाएगा कि there is no prima facie case against the accused and accused को बेल मिलने के बाद ये कुछ खुराफात नहीं मचाएगा। इसी सेक्शन 45 में कुछ एक्सेप्शंस भी दी गई हैं जहां पर बेल इजीली दे भी सकते हैं, ठीक है। और एक और चीज है, ये भी काफी क्रिटिसाइज क्रिटिसिज्म इस चीज का आता है कि यूजुअली देखो जब एफआईआर कोई करता है, FIR is first information report, ठीक है। एफआईआर जब होती है किसी के खिलाफ तो जब पुलिस अरेस्ट करने जाती है तो उसको बताया जाता है कि आपको क्यों अरेस्ट किया जाता है, you are being arrested under the charges of so and so under clause this and this, you have right to remain silence, ठीक है। ये सारी चीजें बताई जाती हैं, ये सिर्फ अंग्रेज नहीं करते, हमारे इंडिया में भी ऐसे होता है, पुलिस सारा बताता है। लेकिन पीएमएलए के under ED is not obligated to disclose ECIR. ECIR is enforcement complaint information report, ठीक है, enforcement case information report. ECIR is enforcement case information report. तो ED is not obligated, right. और इसके ऊपर अभी कोर्ट्स ना इसके ऊपर विचार कर रहे हैं कि ये सही है भी कि नहीं, ठीक है। तो पीएमएलए में ना कुछ ऐसी क्लॉजेस हैं that are coming under controversy, और उसमें एलिगेशंस ये लगाई जा रही हैं कि इसको बेसिकली uh, जैसे देखो हर जगह ऐसा होता है, ठीक है, यूएस में भी होता है कि कई बार रूलिंग गवर्नमेंट ऑपोजिशन के कुछ मेंबर्स को टारगेट करने के लिए लॉस का इस्तेमाल कर लेती है। इंडिया में भी आपने अगर फ्रीडम स्ट्रगल भी पढ़ा हो तो जब अराउंड कांग्रेस का जब रूल आया था, ठीक है, नाइनटीन फोर्टीज़ में कुछ महीने के लिए कांग्रेस के 28 मंथ रूल, 28 29 मंथ्स के लिए कांग्रेस ने रूल किया था, तो तब साउथ में ये केसेस आए थे कि पुलिस डिपार्टमेंट को ऑपोजिशन पार्टीज के मेंबर के अगेंस्ट यूज किया गया था, ठीक है। मद्रास प्रेसिडेंसी पर्टिकुलरली काफी बदनाम भी हुई थी इस चीज को लेकर, राइट। पिछली यूपीए गवर्नमेंट जिसके टाइम पर पीएमएलए आया तो उनके ऊपर भी एलिगेशंस लगती थी जहां पर सीबीआई को कांग्रेस ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन कह देते थे, ठीक है। तो ये तर्क वितर्क, आरोप प्रत्यारोप ये चलते रहते हैं, ठीक है। तो ईडी पे मौजूदा केस में ऐसे आरोप लग रहे हैं कि ऑपोजिशन मेंबर्स को टारगेट करने के लिए यूज किया जा रहा है, और क्योंकि इसमें बेल प्रोविजन ऐसी है कि बहुत लंबे समय के लिए किसी एक्यूज को डिटेंशन में रखा जा सकता है, तो merely arrest becomes the punishment, ठीक है। इसलिए इसके ऊपर ये बेसिकली केसेस चल रहे हैं। अब इसमें क्या है कि बेल प्रोविजन की बात करते हैं। बेल प्रोविजन में ऐसा है कि इसका सेक्शन 45 बताता है जहां पर बर्डन ऑफ प्रूफ किसके ऊपर होता है, एक्यूज्ड के ऊपर। अदरवाइज दूसरे क्रिमिनल लॉज में ज्यादातर पुलिस के ऊपर ये बर्डन ऑफ प्रूफ होता है कि वो प्रूफ करे कि जिनको हम पकड़ कर लाए हैं, जो अरेस्ट करके लाए हैं, क्राइम इसी ने किया है। लेकिन यहाँ पर एक्यूज्ड के ऊपर होता है जो वो बताएगा कि प्राइमा फेसी मेरे अगेंस्ट कुछ केस है ही नहीं तो मेरी बेल कंसिडर की जाए। महिलाओं के लिए यहाँ पर एक्सेप्शन दी जाती है जहां पर क्या है कि 45 सेक्शन में ही लिखा हुआ है कि कुछ इंडिविजुअल्स पर रहम दिखाया जाएगा। जैसे अगर कोई 16 साल से कम की उम्र का है महिला है, ठीक है, या कोई बीमार है या उसकी फिजिकल कंडीशन ऐसी है नहीं कि वो कुछ ऐसे मूव कर सके, राइट। तो ये स्पेशल कोर्ट अगर डायरेक्ट करे तो इन लोगों को बेल दे भी सकते हैं, ठीक है। अब प्रीति चंद्रा, ठीक है, इनके ऊपर ये बीआरएस की मेंबर हैं और इनके ऊपर ना एक्साइज लिकर स्कैम जो दिल्ली का था उसके अंडर ईडी ने इन्हें अरेस्ट कर लिया है, ठीक है। अ, नहीं, ये अलग केस है, सॉरी, प्रीति चंद्रा पुराना केस है। 2023 में एक केस था प्रीति चंद्रा का। टेक्निकली इसमें हुआ क्या था कि इनके हस्बैंड, ठीक है, he was the director of Unitech, ठीक है, यूनिटेक एक फर्म है, राइट, रियल एस्टेट के साथ भी इनका काफ़ी संबंध रहता है। तो वहां पर कुछ डिस्क्रिपेंसीज हुई थी और इनके हस्बैंड को अरेस्ट कर लिया गया था, तो ईडी ने इन्हें भी अरेस्ट कर लिया, राइट। और कोर्ट के सामने इन्होंने कहा कि she is not a household lady, मतलब हाउसवाइफ नहीं है, बिजनेस वुमेन है, हस्बैंड के साथ कंधे से कंधा मिलाकर कंट्रीब्यूट करती हैं, काम करती हैं, so she is also an accomplice. More moreover PMLA में ना एक अमेंडमेंट हुई थी जहां पे क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसीज वाले केसेस को भी ऐड कर दिया गया था। तो उसमें क्या होता है कि क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी में अदरवाइज क्या, अगर इसके ऐड होने से पहले क्या था कि अगर कोई एक्यूज्ड है तो सिर्फ उसको देखा जाएगा, लेकिन क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी को जब पीएमएलए में ऐड किया तो एक्यूज्ड के अकॉम्प्लिसेस को भी कंसिडर किया जाता है कि इन्होंने भी कुछ खुराफात मचाने की कोशिश की है, तो प्रीति चंद्र को ईडी ने अरेस्ट कर लिया, ठीक है। लेकिन हाईकोर्ट ने रिजेक्ट कर दी ईडी की आर्गुमेंट, कहते हैं कि हाउस होल्ड लेडी का क्या मतलब होता है, ठीक है, कि विमेन है, सेक्शन 45 में लिखा हुआ है कि एक्सेप्शन की जा सकती है, so that exception would be given irrespective of occupation, educational status और सोशल स्टेटस, ठीक है। और इन्होंने कहा कि इसी के साथ साथ प्रीति चंद्रा का केस देखते हुए हमें कुछ नहीं लगता कि there is any kind of flight risk और टैंपरिंग विद विटनेसेस, ठीक है। इनके केस में इनको ऐसा लगा था कि फ्लाइट रिस्क नहीं है कि मतलब ये भाग जाएंगी कहीं पर, ऐसा भी हमें नहीं लगता। Court was satisfied with this and witnesses के साथ टैंपरिंग या उनको मैनिपुलेट किया जा सकता है, ऐसा भी हमें नहीं लग रहा, तो इनको छूट दे दी गई, ठीक है। मौजूदा केस में बीआरएस वाला जो मैं बता रहा था वो एक्चुअली के कविता है, के कविता मेंबर ऑफ बीआरएस, इनको एक्साइज लिकर स्कैम में अरेस्ट किया गया और इनके जो सीनियर एडवोकेट हैं Abhishek Manu Singhvi, also member of Congress, उनके साथ एसोसिएटेड रहते हैं, राइट। तो उन्होंने प्रीति चंद्रा केस को ही हाईलाइट किया और कहा कि इंटरिम बेल इनको मिल जानी चाहिए क्योंकि विमेन के लिए एक्सेप्शन है, ठीक है। दिल्ली कोर्ट ने सारी आर्गुमेंट्स को सुन लिया है और फिलहाल अपने रूलिंग को रिजर्व पर रख दिया है, राइट। एंड ये एक शॉर्ट हिस्ट्री है पीएमएलए की, ठीक है, prevention of money laundering act. इसको मैं चाहूंगा कि एक बार आप गो थ्रू कर लेना, इसमें पीएमएलए क्या है, कब इंट्रोड्यूस हुआ, क्यों इंट्रोड्यूस हुआ, क्योंकि इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस थी तो हमने इसको इंट्रोड्यूस हमने किया, राइट। कुछ अमेंडमेंट्स इसकी आप देखेंगे, राइट, एंड इसके बाद जो इसका अमेंडमेंट्स का इंपैक्ट पड़ा था उसको एक बार रीड करेंगे, राइट। फिर क्रिटिसिज्म क्या है इन अमेंडमेंट्स की, वी विल स्टडी दैट. तो इस तरह से 360 डिग्री एनालिसिस हो जाएगा आपका पीएमएलए का, ठीक है। This will be your homework. और मैं चाहूंगा कि जितनी इंफॉर्मेशन मैंने दी है उसको थोड़ा कंसाइज करने की कोशिश करना और शॉर्ट पॉइंट्स में आप लिखना, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, और मुद्दों के साथ बहुत जल्द आपसे अपकमिंग सेशंस में मिलते रहेंगे, ठीक है। तो कल we will have our session again, that is on ten fifteen A M ninth April, right. And long term batch students, I will see you soon today at six P M in the classes, right. And इसी के साथ साथ हमारा एक current affairs का भी क्रैश कोर्स चल रहा है which is targeting 2024 prelims, ठीक है। तो उसमें भी आज आर्ट एंड कल्चर का मॉड्यूल बेसिकली स्टार्ट हो रहा है, तो उनसे मैं मिलूंगा चार बजे, ठीक है। सो आप देख सकते हैं कि शेड्यूल थोड़ा सा टाइट होता है, four to five, then six to nine, right. और फिर बीच में भी एक क्लास होती है, तो कभी-कभी टेलीग्राम पर मैसेजेस आते हैं, थोड़ा सा डिले हो सकता है, मैं टाइम निकाल के कर देता हूँ रिप्लाई, ठीक है। तो एंक्शियस नहीं होना कि सर का रिप्लाई आया नहीं, अगर आपने मैसेज भेजा है आ जाएगा रिप्लाई, ठीक है। तो at the rate hello Chandan यहाँ पर आप मैसेज भेज सकते हो। And thank you so much for your presence here, thank you so much for being so patient, being so wonderful guys. And पूरी उम्मीद है कि अपने एग्जाम के अच्छे रिजल्ट के लिए जितना एफर्ट आप लगा रहे हैं, पूरे यूनिवर्स का भी उससे कई गुना ज़्यादा एफर्ट लग जाए और आपको बहुत जल्द सक्सेस मिले। All the best.